हम बिहारी हैं तो हमें नीचा दिकाया जाएगा हमें काटके फेक दिया जाएगा तो हर बार बिहारी कहीं और जाकर सफर क्यूं करेंगे अगर बिहारीों को बिहार में ही रोजगार मिलेगा, यहां पर ही काम करने का साधन मिलेगा, तो उन्हें इस तरीके से दर-दर भटकना नहीं पड़ेगा, और नहीं मजदूर लोटकर डरकर वापस आ रहे हैं दीरे-दीरे, यह मतलब क्या है यार, हर बार इस तरीके की चीज और हर बार सफर करना पड़ता है, हमने किया क्या गलत है, सिर्फ इसलिए कि हम भी आ रही हैं। मेरा प्रणाम जो इस वक्त लाइव देख रहे हैं। उन में से दो लोगों की मौत हो गई है और उनके साथ लगातार कुछ न कुछ मार पीट, बचसलूकी की जा रही है, जो की सरसर घलत है। और मैं चाहती हूँ कि यहां बिहार सरकार जल्द से जल्द अविलंबित इस पर फैसला ले और जितने बिहारी वहाँ पर हैं। जल्द से जल्द यहां बुलाया जाए। इससे पहले भी कई सारी घटनाएं हो चुके हैं। पंजाब में, तामिल लाडू हो ही गया, और भी बहुत सारे जगों पे हुआ है। आसाम में, तो हर बार बिहारी गहीं और जाकर सफर क्यूँ करेंगे, हर बार ऐसी चीजें उन पर क्यूँ होती रहेंगी, अगर बिहारीों को बिहार में ही रोजगार मिले काई हां पर ही काम करने का साधन मिलेगा तो उन्हें इस तरीके से दर-दर भटकना नहीं और ना ही इस तरीकी की चीज़े उन पर उनके साथ दुर्वैवार किया जाएगा ऐसा नहीं होगा तो प्लीज मैं चाहती हूँ सरकार इस पर जल्द से जल्द कुछ सोचे विचार करें और उन्हें जल्द से जल्द यहां बुलाया जाए थांक यू कि आप लोग इस वक्त जुड़े हैं मुझसे आई सपोर्ट यू माम बीके मिश्रा महरा थांक यू जी थांक यू सो मुच मैं जब से मैंने न्यूस सुना है तब से बहुत ज्यादा इस बात कुछ सुन के तकलीफ हो रही है कितने लोगों की जान जा चुकी है और कितने मजदूर लौटकर डरकर वापस आ रहे हैं दीरे दीरे यह मतलब क्या है यार हर बार इस तरीकी की चीज़े हर बार सफर करना पड़ता है हमने किया क्या गलत है सिर्फ इसलिए कि हम भीहारी है हम भीहारी है तो हमें नीचा दिखाया जाएगा हमें काट के फेक दिया जाएगा हमें हमारे साथ दुर वैवार होगा हमारे साथ मार पीठ होगी क्यूं ए यह यह बोहत जादा ही घलत बहुत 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 जादा गलत बात है मैं मतलब मुझसे रहा नहीं गया अभी मैं शो में आयो थी इसलिए आप ऐसे गटउप में देख रहे होगे मुझा शो में आई थी और मैंने अचानक से तरीन अर और यह नो नीउस चैनल में किसी ने बताया भी चैनल भी देखा तो मुझे सुनके बहुत जाधा बुरा लगा बहुत जाधा बुरा लगा और एक बिहारी होने के नाते मैं इस चीज़ को फील कर सकती हूँ यह सरा सर घलत है और इस पर प्लीज अगर आप यह यह message को मेरा जादर जादर spread करें और मतलब सरकार तक यह बात मेरी पहुंच जाए प्लीज आप जादर जादर शैर करें गाईज ताकि मेरी बात उन तक पहुंचे और जल्द से जल्द इस पर नयाए हो मेरी यही मांग है और जितने भिहारी वहां पर हैं प्लीज उन्हें आ बुला लें, प्लीज, once again हाथ जोड के विंती करती हूँ प्लीज इस पर जल्द से जल्द कुछ ना कुछ कड़ा एक्शन लेना चाहिए हमारे सरकार को थांक यू वेरी मॉच और बस प्लीज प्रे करिये कि वहाँ जितने लोग फसे हैं वो लोग सुरक्षित आ सकें और इस तरीकी की चीजें उन्हें ना जेल न पड़े थैंक यू